सो हेलो गाइस, तो कैसे हो आप लोग। तो गाइस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप भी जो है अपना कोरोना या वैक्सीन का सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी आपने पहला डोज लगवाया, दूसरा डोज लगवाया, उसका जो आप सर्टिफिकेट कैसे अपने मोबाइल पर डाउनलोड कर सकते हैं। ये जो आप अपने पीसी में भी डाउनलोड कर सकते हैं, अपने मोबाइल में भी डाउनलोड कर सकते हैं। बट लेकिन मैं जो आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ वो मैं सारा प्रोसेस आपको मोबाइल पे बताऊँगा कि आप मोबाइल पे घर बैठे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। और जो गाइस जैसे आप डाउनलोड कर लोगे उसको जो है आप जो प्रिंट करवा के जो अपने पास भी रख सकते हो। तो गाइज़ वो जो है डाउनलोड करने के लिए जो आपको किस किस चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, तो आपको जो है सिर्फ वो फ़ोन नंबर की ज़रूरत पड़ने वाली है जो कि आपने जो है कोरोना का वैक्सीन लगाते टाइम जो है दिया था। तो गाइज़ वो जो है फ़ोन नंबर आपके पास होना चाहिए और उस पर जो है गाइज़ वो चालू होना चाहिए। उस पर जो है एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी जो है आपको डालना पड़ेगा, तब जाके आपका जो है कोरोना का जो है सर्टिफिकेट, जो भी वैक्सीन आपने लगवाया उसका सर्टिफिकेट डाउनलोड होगा। तो गाइज़ वो सारा कुछ जो मैं अपने मोबाइल पे लाइव आपको करके दिखाने वाला हूँ, जो है लाइव आपके सामने जो उसको डाउनलोड करके दिखाने वाला हूँ। जैसे जैसे मैं डाउनलोड करूँगा वैसे ही आपको भी जो गाइज़ डाउनलोड करना है अपने मोबाइल पे। तो गाइज़ चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज़ साइड में जो मेरा मोबाइल की स्क्रीन आपको जो है दिखाई दे रही होगी, तो मैं जो उसमें जो जो करूँगा आपको वैसे वैसे करना है। तो सिंपल सा जो आपको क्या करना है, तो गाइज़ यहाँ पर जो है सबसे पहले जो आपको एक अपने फ़ोन में कोई भी ब्राउज़र खोल लेना है। तो गाइज़ यहाँ पे ब्राउज़र में स्पेशली बोलूँगा कि आप जो है क्रोम क्रोम जो गाइज़ क्रोम ब्राउज़र जो है सभी के फ़ोनों में होता है, तो आपको जो ये वाला ब्राउज़र खोल लेना है। नॉर्मली आप कोई और ब्राउज़र पर भी ये कर सकते हो, उस पर भी काम कर जाएगा। तो गाइज़ यहाँ पर जो क्रोम ब्राउज़र मैंने ओपन कर लिया है। यहाँ पर जो अब यहाँ पर लिखा हुआ है सर्च टाइप, तो गाइज़ यहाँ पे मुझे सर्च करना है। यहाँ पे आपको क्या सर्च करना है, कोविन। तो गाइज़ यहाँ पर जो है ये ये वाली जो आप लोग देख लो गाइज़, तो ये वाली जो है वेबसाइट है, आपको जो ये वाली जो है सर्च कर लेना है। तो गाइज़ यहाँ पर जैसे ही आप इसको सर्च करोगे तो यहाँ पे जो ऊपर में सबसे जो है बड़े बड़े अक्षरों में जो आपको शो होगा CoWIN W W W dot CoWIN dot G O V dot in. तो गाइज़ ये वाली साइट को जो आपको ओपन कर लेना है अपने मोबाइल पे। तो गाइज़ मैं जो यहाँ पे इसको ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे ओपन करने के बाद जो है यहाँ पे कुछ इस तरीके का जो इसका जो है इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। सामने जो है नरेंद्र मोदी मोदी जी की आपको फ़ोटो दिखाई देगी। तो यहाँ पर जो है यहाँ पे आप कॉर्नर में देखोगे तो तीन बिंदी आपको थ्री डॉट दिखाई दे रहे हैं। तो सिंपली जो आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद जो है आपको जो है चार ऑप्शन शो होंगे, vaccine service, platform, resource, support. तो आपको किस पे क्लिक करना है, आपको वैक्सीनेशन सर्विस पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो है यहाँ पे आपको शो होगा सबसे लास्ट में डाउनलोड सर्टिफिकेट। तो आपको जो सिंपली जो डाउनलोड सर्टिफिकेट पे क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद जो यहाँ पे आपसे जो है मांगा जा रहा है रजिस्टर और साइन इन फॉर वैक्सीनेशन। तो गाइज़ यहाँ पर है an O T P will be sent to your mobile number for verification. तो गाइज़ यहाँ पे आपको वो वाला मोबाइल नंबर डालना है जो आपने वैक्सीन लगाते टाइम जो है दिया था उनको। तो गाइज़ यहाँ पर जो है मैं जो है फटाफट से जो है अपना जो है मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ।
तो गाइज़ यहाँ पर जो मैंने अपना फ़ोन नंबर डाल दिया। उसके बाद आपको क्या करना है, आपको सिंपली जो है गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो मैं जो यहाँ पे गेट ओटीपी पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पर जो है मुझे जो गाइज़ एक ओटीपी गया हुआ है जो कि गाइज़ मेरे इसी फ़ोन में आ जाएगा। तो गाइज़ आपको भी जो गाइज़ अपने फ़ोन पे एक ओटीपी आएगा। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो an OTP has sent to ये इतने फ़ोन नंबर पे। तो गाइज़ आपको क्या करना है, आपका मैसेज का जो ऐप होता है गाइज़ वो मैसेज में जाना है और आपको जो है अपना जो है ओटीपी चेक करना है, ओटीपी आया है कि नहीं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो गाइज़ मुझे जो है ओटीपी आ चुका है। तो गाइज़ मैं जो है अपना ओटीपी यहाँ पे जो है भर दूंगा। तो मेरा ओटीपी क्या है, तो यहाँ पे यहाँ पर जो है ये जो गाइज़ मैंने जो अपना ओटीपी भर लिया है ये और ये। तो गाइज़ ये जो है मैंने ओटीपी भर लिया। उसके बाद ओटीपी भरने के बाद आपको क्या करना है, वेरीफाई एंड प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग वेरीफाई एंड प्रोसीड पे क्लिक करोगे तो आपके सामने जो है आपका जो है नाम शो हो जाएगा, नाम शो हो जाएगा। जो भी आपने जो है वैक्सीन लगाई है, कोविशील्ड कोवैक्सीन जो भी आपने लगाया वो भी शो हो जाएगा। और यहाँ पर जो आपको एक ऑप्शन शो होगा शो सर्टिफिकेट। सिंपली जो आपको क्या करना है, आपको शो सर्टिफिकेट के ऊपर क्लिक कर देना है। शो सर्टिफिकेट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको जो है डाउनलोड का बटन शो हो जाएगा। तो सिंपली आपको जो यहाँ से इसको डाउनलोड पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इसको डाउनलोड करोगे तो आपके मोबाइल में जो यहाँ पे पूछेगा आपको डाउनलोड करना है कि नहीं। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो सर्टिफिकेट पीडीएफ नाम से जो है मेरे फ़ोन में डाउनलोड हो रहा है। तो गाइस जैसे ही मैंने इसको डाउनलोड किया मेरे फ़ोन में जो है ये ओपन हो गया है। तो गाइज़ आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके का जो है सर्टिफिकेट होता है। और जो है आप गाइज़ इसको जो है चाहो तो प्रिंट जो है अपने नज़दीकी किसी दुकान में जाके जिसके पास प्रिंटर हो तो गाइज़ वहाँ से जो आप इसका जो प्रिंट निकलवा के रख सकते हो, या फिर आप इसका जो है कार्ड भी बनवा सकते हो। तो गाइज़ कार्ड जो गाइज़ मैं इस वीडियो में आपको नहीं बताने वाला हूँ कि कार्ड आप कैसे बना सकते हो। तो गाइज़ अगर आपको कार्ड बनाना सीखना है तो आपको जो है इसी वीडियो के नीचे कमेंट करना है कि हाँ भाई मुझे जो है कार्ड बनाना सिखा दो। तो गाइज़ मैं जो आपको इसका जो कार्ड बनाना बता दूंगा कि आपका जो इसका जो कार्ड कैसे बना के भाई जो कैसे जो बना सकते हो मोबाइल पे ही। तो गाइज़ आपको जो है सिंपली जो है आपको जो ये वाला जो मैंने आपको जो डाउनलोड करना जो है बता दिया है। और गाइज़ कार्ड के लिए जो आपको वीडियो के नीचे कमेंट करना पड़ेगा। तो गाइज़ यही था आज की इस वीडियो में। तो गाइज़ अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करना, हो सके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।